So welcome back to asgroup, मेरा नाम है आमिर और हाजिर हूँ अकाउंटिंग सीरीज की नई क्लास नया वीडियो लेकर। आज की इस क्लास में, आज के इस वीडियो में हम देखने वाले हैं अगर हमें Tally Prime में बजट फीचर का इस्तेमाल करना है तो वो हम कैसे करेंगे। बेसिकली अगर आपको ना पता हो तो मैं बता दूं बजट होता क्या है। बजट आप एक प्रकार से कह सकते हैं कि आप एक प्लानिंग कर रहे हैं। जैसे मान लीजिए एग्जाम्पल के तौर पर मैंने ये डिसाइड किया है कि इस साल के लास्ट तक मैं एडवर्टीजमेंट में या मान लीजिए डेकोरेशन में टोटल मिलाकर साठ हज़ार रुपये ही खर्च करूंगा। ठीक है, इससे क्या होगा, अगर हम बजट्स क्रिएट करेंगे तो बजट क्रिएट करने से जो ओवरऑल एक्सपेंसेस होंगे हमारे, हम उनको मॉनिटर कर पाएंगे। हम ये देख पाएंगे कि कब हम अपने बजट से बाहर जा रहे हैं, हमारे बजट का कितना अमाउंट बचा हुआ है। वैसे मैं आपको बता दूं, यहाँ पर आपको अगर मैं दिखाता हूं तो यहाँ पर आप क्रिएट पे जाएंगे और क्रिएट पे ही आप अगर देखेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शंस दिखाई देते हैं। इसी में से अगर आप ऊपर जाएंगे शो मोर में, जैसे आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आप देखेंगे ऊपर अकाउंटिंग मास्टर्स के अंतर्गत आपको बजट ऑफ का ऑप्शन दिखाई देता है। तो जैसा कि मैंने आपको बताया कि बजट का इस्तेमाल हम करते हैं अपने एक्सपेंसेस को ट्रैक करने के लिए। ओवरऑल अगर आप चाहें तो आप हर एक चीज़ के लिए एक बजट डिसाइड कर सकते हैं कि साल के लास्ट तक, या मान लीजिए एक महीने का भी आप बजट बना सकते हैं कि आप इसमें इतना एक्सपेंस करेंगे और बाद में आप उसे मॉनिटर भी कर सकते हैं। करेंगे कैसे, चलिए मैं आपको दिखाता हूँ। जैसे मान लीजिए मैंने यहाँ पे दो एक्सपेंसेस अभी बताए थे आपको, पहला एडवर्टीजमेंट चार्ज, दूसरा डेकोरेशन चार्ज। अगर आप चाहें तो आप सैलरी, वेजेस, ट्रांसपोर्ट चार्ज सभी के लिए बजट बना सकते हैं और एक ही बजट से आप सबको मॉनिटर कर सकते हैं। करना कैसे होगा वो देख लीजिए। जैसे मैं यहाँ पर एग्जांपल के तौर पर पहले मैं यहाँ पे लेजर पे जाता हूँ और मैं दो तीन लेजर्स बनाता हूँ जिनके लिए मैं बजट क्रिएट करूंगा। तो जैसे पहला लेजर था आपका, वैसे मैं क्रिएट कर चुका हूँ, मैं आपको दिखा दूं, मैंने जस्ट आपको बताया था एडवर्टीजमेंट चार्ज यहाँ पे एक बना हुआ है और मैं एक और बना लेता हूँ। तो मैं यहाँ पे क्या करूंगा, एडवर्टीजमेंट चार्ज या फिर आपको जिन जिन का बजट बनाना है आप उनको क्रिएट कर लीजिए। एडवर्टीजमेंट चार्ज का मैं पहले ही बना चुका था, अभी मैं क्या करूंगा, मैं डेकोरेशन चार्ज का बना ले रहा हूं। यानी पहले आप जैसे लेजर बनाते थे नॉर्मली, आपको वैसे ही बनाना है और कुछ नहीं करना, कंट्रोल ए करके सेव कर देना है। तो हमने यहाँ पे दो लेजर्स बना लिए हैं, एक एडवर्टीजमेंट चार्ज, एक डेकोरेशन चार्ज। आप जिसका भी बजट बनाना चाहें आप पहले उनका लेजर क्रिएट कर ले तो आपको बेनिफिट रहेगा। चलिए अब हम अगला स्टेप करेंगे। मैं बैक जाऊंगा और यहाँ से मुझे जाना है शो मोर पे। जैसे आप शो मोर पे जाएंगे तो आपको यहाँ पे नीचे बजट नाम का एक ऑप्शन दिखाई देगा, आप इस पर क्लिक कर दीजिए। जैसे आप क्लिक करेंगे अब आपका बजट यहाँ पे बनना शुरू हुआ है। अब इस बजट का आप नाम क्या ना देना चाहते हैं, तो मैं यहाँ पे देता हूँ माई एक्सपेंसेस, मैं इस बजट का नाम दे रहा हूँ, ठीक है, और इसको प्राइमरी रखूंगा। अब जो ये बजट आप क्रिएट कर रहे हो, इस बजट को आप कब से कब तक के लिए बना रहे हो, यानी कितने दिनों के लिए, महीनों के लिए या साल के लिए। जैसे मेरे एग्जांपल मैं यहाँ पे वन अप्रैल 2023 से लेकर के 31 मार्च 2024 तक के लिए बना रहा हूँ। ये कह रहा है जो budget आप क्रिएट कर रहे हैं पूरे के पूरे ग्रुप पे लगाएंगे या किसी लेजर पे लगाएंगे। अब देखिए ग्रुप पे लगाने से क्या होगा, जैसे मान लीजिए मैं यहाँ से यस करता हूँ, एंटर कर दिया। अब यहाँ पे ग्रुप का नाम जैसे मैंने कहा इनडायरेक्ट एक्सपेंस है, तो मैंने अगर यहाँ से इनडायरेक्ट एक्सपेंस कर दिया तो इसका मतलब हो जाएगा कि जो आप budget क्रिएट करेंगे इस पूरे के पूरे ग्रुप पे अप्लाई हो जाएगा। अब इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस में जो भी आता होगा, चाहे वो आपका कैरियज आउटवर्ड हो, चाहे वो डेकोरेशन चार्ज हो, चाहे आपकी सैलरी हो, जितने भी इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस होंगे उन सब पे ये आपका budget अप्लाई हो जाएगा। लेकिन आपको मान लीजिए ग्रुप पे नहीं, आपको कुछ पर्टिकुलर एक्सपेंसेस पे अप्लाई करना है, तो आप यहाँ पर पहले बाहर आइए और इसको आप फिलहाल नो करिए। क्यों? क्योंकि आपको ग्रुप पे नहीं लगाना, आपको लगाना है किसी लेजर पे। तो अब यहाँ से यस करिए। अब लेजर पे आइए, आपको जिस पे जिस पे अप्लाई करना है, जैसे मुझे एडवर्टीजमेंट चार्ज पे अप्लाई करना है, कितना टोटल खर्चा करूंगा मैं एक साल में, मान लीजिए मैं पचास हजार रुपये खर्च करूंगा, ठीक है। अगला वाला कौन सा था, डेकोरेशन चार्ज, तो यहाँ से डी दबाइए, डेकोरेशन चार्ज आ गया। साल भर में कितना खर्च करेंगे आप टोटल ओवरऑल मिलाकर, तो मान लेता हूं मैं करूंगा पैंसठ हजार रुपए। तो यहाँ पर आपने एक budget क्रिएट किया जिसमें आपने दो एक्सपेंसेस को मॉनिटर करने के लिए डाल दिया। अब यहाँ से कंट्रोल ए करके इसको सेव कराते हैं, कंट्रोल ए करके इसको सेव करा देते हैं, ठीक है। आप जो भी आपकी एंट्रियां होंगी नॉर्मली जैसे आप करते रहे वैसे ही करना है, बस आप अब उसको मॉनिटर कर सकते हैं। जैसे एग्जाम्पल के तौर पर मुझे करना क्या रहेगा, मान लीजिए मैं यहाँ से वाउचर पे जाता हूँ और मैं एडवर्टीजमेंट चार्ज पे करूंगा, तो यहाँ से मैंने एडवर्टीजमेंट चार्ज सेलेक्ट किया और मान लीजिए मैं पच्चीस हज़ार रुपये पे कर रहा हूँ, एंटर किया। अब कैश के रूप में पे कर रहा हूँ तो मैंने कैश डाल दिया यहाँ से और यहाँ से एंटर करते हुए मैंने इसको सेव कर लिया, ठीक है। अभी अगर मैं आपको दिखाऊं क्या फर्क आएगा, तब यहाँ से बाहर आइए, प्रॉफिट एंड लॉस पे जाइए और यहाँ से आप नीचे देखेंगे आपको इनडायरेक्ट एक्सपेंसेस दिखाई देंगे। आप इस पर क्लिक करिए। क्लिक करने के बाद आप देखिए यहाँ पर आपका ये पेज ओपन हो गया है। अब यहीं पर आप बगल में देखेंगे आपको budget variance दिखाई देगा, आप इस पर क्लिक करिए। आपने एक ही budget बनाया हुआ था माई एक्सपेंसेस नाम से, आप उस पर एंटर कर दीजिए और अब आप यहाँ पे देख लीजिए, बताया गया जो budget बनाया गया था उस budget के हिसाब से हमने दो चीजों के लिए budget डिसाइड किया था, पहला एडवर्टीजमेंट चार्ज, दूसरा डेकोरेशन चार्ज। एडवर्टीजमेंट चार्ज का जो ओवरऑल आपने क्लोजिंग बैलेंस बताया था कितना आप कर सकते हैं साल में, वो पचास हजार रुपये था। अब उस पचास हजार रुपये का फिफ्टी परसेंट आप कर चुके हैं, देखिए यहाँ पे बता रहा है twenty five thousand rupees fifty percent, आपका फिफ्टी परसेंट क्लोजिंग बैलेंस पे दिखा रहे हैं, फिफ्टी परसेंट आप इसका और यूज कर सकते हैं, पचास परसेंट आपका यूज हो गया। जैसे मैं एग्जांपल के तौर पर और दिखाता हूँ, मैं एक और एंट्री पास करता हूँ यहाँ से, ठीक है। अब की बार मैं डेकोरेशन चार्ज पे करूंगा तो यहाँ पे एंटर कर दिया, पूरा पैंसठ हजार रुपये मैं पे कर दे रहा हूँ। ध्यान रखिए ये चीजें जो आपको पूरे साल में करनी थी आप एक एंट्री में कर रहे हो। कुल मिलाकर मैं आपको बस तरीका बता रहा हूँ कि आप budget में जा जाकर बार बार आप उसे ट्रैक कर सकते हैं, देख सकते हैं कि जो आपने ओवरऑल budget बनाया था उसका कितना हिस्सा एक्सपेंस हो चुका है अब तक, ठीक है। यहाँ से मैं मान लीजिए कैश के रूप में चलो ये भी पे कर देता हूँ, अब देखिए क्या फर्क आएगा। मैं फिर से यहाँ से स्किप करके बाहर जाऊंगा, प्रॉफिट एंड लॉस में जाऊंगा और यहाँ से ओवरऑल एक्सपेंसेस में चला जाता हूँ और यहीं से अगर मैं budget आपको चेक कराता हूँ तो मैं यहाँ से budget variance पे क्लिक करूंगा एंड then enter कर दूंगा। अब आप देख लीजिए, बता रहा जो डेकोरेशन चार्ज था उसका जो budget था उस budget का पूरा हंड्रेड परसेंट आप यूज कर चुके हैं, कुछ भी बाकी नहीं बचा है। लेकिन जो एडवर्टीजमेंट चार्ज था उसका आपने अभी से पच्चीस परसेंट यूज किया है, सॉरी पचास परसेंट यूज किया है और पचास परसेंट बाकी है। तो इस तरीके से आप budget का इस्तेमाल करके अपनी Tally Prime में या Tally के किसी भी सॉफ्टवेयर में, ऑलमोस्ट ये सभी में दिया रहता है, आप E R P nine use करते हो या कोई दूसरा वर्जन हो, आप budget की सहायता से अपने एक्सपेंसेस को ट्रैक कर सकते हैं। ये देख सकते हैं जो आपने ओवरऑल टारगेट बनाया था कि साल में आप इसमें इतना खर्च करेंगे, कितना कर चुके हैं, कितना बाकी है। तो इससे क्या होगा, आप बेटर वे में प्लान कर पाएंगे कि आपको आगे चल के कितना एक्सपेंस करना है, ठीक है, ताकि आपका प्रॉफिट बढ़ जाएगा। तो होप सो आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आया वीडियो को लाइक, चैनल को सब्सक्राइब, बेल आइकन पे हिट। बहुत जल्द मिलेंगे, तब तक अपना ख्याल रखिए, अकाउंटिंग सीखते रहिए। Bye bye, take care.